अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा लेक्चर एक्सरसाइज 3.2 math क्लास 10 के मुतलिक है। इसी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 5 हमारे पास मौजूद है। सवाल को पढ़ते हैं और समझते हैं कि सवाल में हमारे पास क्या है। सवाल है if d is directly directly proportional to t का square and d is equal to 18 when t is equal to 3, find t when d is equal to 32। अब सवाल कुछ हमारे पास यूँ है कि ये तमाम वैल्यूज़ हमने इस्तेमाल करनी है और एंड में हमने क्या फाइंड आउट करना है, टी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। सवाल में इस दफ़ा इससे पिछले जो जितने भी क्वेश्चन थे हमारे पास उसमें यहाँ पर क्या लिखा होता था, वेरीज एज, ठीक है। अब इस दफ़ा हमारे पास क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लिखा गया है। अगर आपको याद हो कि इसी एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर वन में मैंने आपको बताया था कि वेरीज एज या डायरेक्टली साइन ऑफ प्रोपोर्शनल या साइन ऑफ वेरिएशन, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो एक ही हैं। अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो आप इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर वन में जाएँ, वहाँ पर मैंने समझाया। तो इससे पहले जितने भी सवाल थे वहाँ पर आता था वेरीज एज, इस दफ़ा हमारे पास आया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो ये दोनों चीज़ें सेम है, इसमें कोई फ़र्क नहीं है। सवाल को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैं लिखूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा अकॉर्डिंग टू द कंडीशन, ठीक है, जो हमारे पास सवाल दिया गया है उसी के मुताबिक, ठीक है, इसका मतलब ये है, उसी के मुताबिक हम चलेंगे। अब सवाल क्या है, इफ़ डी, ठीक है, सबसे पहले मैं क्या लिखता हूँ, if D is directly proportional, ठीक है। अब इसका साइन क्या है, ये ये वाला जो साइन है वो वेरीज एज भी इसे हम कहते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल भी कहते हैं। D is directly proportional to T का स्क्वायर, हमारे पास नेक्स्ट क्या है, टी का स्क्वायर है। अब सवाल को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, डी इस वाले निशान को हम ख़त्म करेंगे, इसकी जगह हम दो काम करेंगे। पहला काम क्या है कि हम इज़ इक्वल टू लगा देंगे। दूसरा काम क्या करेंगे कि हम यहाँ पर के लगा देंगे। के से क्या आता है, कांस्टेंट, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास साथ में क्या है, इसके टी का स्क्वायर। हम क्या करेंगे, इसको इक्वेशन वन का नाम देंगे। नेक्स्ट चलते हैं। अब हम क्या करेंगे, सवाल की तरफ फिर से जाएंगे। यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ पुट, तरतीब से चलेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास क्या है, डी की वैल्यू मैं लिखूंगा put d is equal to eighteen and आगे हमारे पास क्या है, t is equal to three in equation one. हमने क्या लिखा कि जो डी की वैल्यू है और टी की वैल्यू है ये हमने उठा के कहाँ पुट करनी है, इक्वेशन वन में। इक्वेशन वन हमारे पास ये रहा। तो यहाँ पर एक दफ़ा फिर से मैं क्या लिखता हूँ, इक्वेशन वन क्या है, d is equal to k और टी का स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए d की भी वैल्यू मौजूद है, t की भी वैल्यू, ये दोनों वैल्यूज़ हमने कहाँ से उठाई, सवाल से उठाई। अब ये दोनों वैल्यूज़ उठा के हमने इसमें पुट कर देनी है। तो देखते हैं क्या बनता है हमारे पास। यहाँ पर देखें d की वैल्यू क्या है हमारे पास, 18। तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा, 18 इज़ इक्वल टू के की वैल्यू, के की वैल्यू हमें मालूम नहीं है तो हम k same as it is लिखेंगे। अब t, t की वैल्यू हमारे पास क्या है, 3, तो मैंने 3 लिखा, ठीक है, इसको मैं ब्रैकेट में लिख लेता हूँ, मगर यहाँ t के ऊपर स्क्वायर है तो हम भी स्क्वायर लगा देंगे।
अब आगे चलते हैं, यहाँ पर देखिए मैं क्या लिखूंगा, 18 इज इक्वल टू के। अब 3 के स्क्वायर का मतलब क्या है, ये रफ वर्क है, ठीक है, आपके लिए ये रफ वर्क है। टी के स्क्वायर का मतलब क्या है, 3 multiply by 3 is equal to 3 three ज़ार 9। तो हम क्या करेंगे, जब 3 के स्क्वायर को ख़त्म करेंगे तो उसकी जगह हम क्या लिखेंगे, 9। यहाँ पर मैं 9 लिख देता हूँ। आगे चलते हैं, अब यहाँ पर देखिए 18 is equal to K, same as it is लिखा। ये जो 9 है वो के के साथ क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है, इज इक्वल टू के इस तरफ आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। हमारे पास ये इस पोजीशन में बनेगा। अब ये दोनों आपस में कैंसिल हो रही है, किस फॉर्म में कैंसिल हो रही है, nine sorry nine one ज़ार नाइन, यहाँ पर क्या आएगा, नाइन वन ज़ार नाइन, नाइन टू ज़ार एटीन। तो हमारे पास के की वैल्यू आ गई। अब यहाँ पर देखें हम लिखेंगे, मैं सीधा करके लिखता हूँ, के इज़ इक्वल टू 2, ठीक है। ये हमारे पास क्या आया, के की वैल्यू। अब नीचे जो 1 है वो हम नहीं लिखते हैं, क्यों, mathematics में जहाँ पर कुछ नहीं लिखा हो वहाँ हम क्या समझते हैं, 1 है। 2 के नीचे कुछ नहीं है तो हम क्या समझेंगे, 1 है, मगर हम लिखते नहीं हैं। अब हमारे पास क्या आया, 2 की वैल्यू आई। नेक्स्ट स्टेप में देखें यहाँ पर मैं क्या लिख रहा हूँ, यहाँ पर मैं लिखूँगा पुट। अब हम क्या करेंगे, के की वैल्यू को इस्तेमाल करेंगे। Put k is equal to 2, ये दोनों वैल्यूज़ तो हमने इस्तेमाल कर ली। अब हम क्या करेंगे, ये लास्ट वाली वैल्यू इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे d is equal to 32 in equation 1। अब यहाँ पर मैंने क्या लिखा कि हम k की वैल्यू और d की वैल्यू उठा के हमने कहाँ पर पुट करना है, इक्वेशन 1 में। तो यहाँ पर मैंने यही लिखा। अब हमारे पास इक्वेशन 1 कहाँ है, ये रहा। इसको फिर से मैं लिखूंगा d is equal to k t का स्क्वायर, ये हमारे पास इक्वेशन 1 है। अब यहाँ पर k की भी वैल्यू मौजूद है और d की भी, ये दोनों वैल्यूज़ उठा के हमने इसमें पुट कर देनी है। तो देखते हैं क्या बनता है। D की वैल्यू हमारे पास क्या है, 32, 32 लिखा इज इक्वल टू k की वैल्यू हमारे पास क्या है, 2, तो हम k की जगह उसकी वैल्यू लिखेंगे, t का स्क्वायर हमारे पास ये इस फॉर्म में बनता है। आगे चलते हैं, मैं लिखूंगा 32 इज इक्वल टू, ये जो 2 है वो t के साथ क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है। याद रखिए बीच में अगर कोई साइन नहीं हो तो इसका मतलब क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है। तो इन दोनों के बीच में कोई साइन नहीं है तो ये क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई। यहाँ पर मल्टीप्लाई है, इज इक्वल टू के इस तरफ आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। ये हमारे पास इस फॉर्म में बनेगा। अब ये दोनों क्या हो रहे हैं, कैंसिल हो रहे हैं, इनको कैंसिल करते हैं। टू वन ज़ार टू, सिक्सटीन ज़ार थर्टी टू, तो हमारे पास टी स्क्वायर की वैल्यू आ गई। इसको मैं सीधा करके लिखता हूँ, टी का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या है, 16 है। अब सवाल पर अगर एक दफ़ा हम नज़र दौड़ाएं, यहाँ पर हमसे किसकी वैल्यू मांगी गई थी, ठीक है, हमने क्या फाइंड आउट करना था, टी की वैल्यू, मगर यहाँ पर क्या है, टी का स्क्वायर है। अब दोनों में डिफरेंस है, हम क्या करेंगे, अब इस स्क्वायर को ख़त्म करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, मैं लिखूँगा टेकिंग स्क्वायर रूट, ठीक है। अब हम क्या ले रहे हैं, स्क्वायर रूट लेंगे मगर दोनों तरफ लिखेंगे, ठीक है। उसके लिए मैंने लिखा taking square root on both side. अब दोनों साइड्स पर हम स्क्वायर रूट लेंगे, तो यहाँ पर स्क्वायर रूट लेता हूँ मैं, टी का स्क्वायर ये रहा आपका स्क्वायर रूट, दूसरी तरफ क्या लेंगे, स्क्वायर रूट यहाँ पर भी हम लेंगे। सवाल आगे बढ़ाते हैं। अब क्या होगा, ये जो टू है वो इस स्क्वायर रूट के साथ कैंसिल होगा। ये क्यों कैंसिल हुआ, यहाँ पर देखिए ये रफ फर्क है। जो स्क्वायर रूट होता है उसकी वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन टू, ठीक है। इसकी वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन टू। अब इसकी जगह देखें वन अपॉन टू है तो टू हमारे पास पहले से मौजूद था, टू हमारे पास पहले से मौजूद था, तो ये जो टू है वो इसके साथ कैंसिल हो जाता है। इस वजह से हम टू को, इस टू को डायरेक्ट यहाँ पर कैंसिल करवा देते हैं। तो अब यहाँ पर मैं क्या लिखूँगा, मैं लिखूँगा t is equal to, अब सिक्सटीन है, सिक्सटीन को देखिए मैं किस फॉर्म में लिख सकता हूँ, सिक्सटीन को मैं इस फॉर्म में लिख सकता हूँ टू का स्क्वायर, सॉरी फोर का स्क्वायर। अब फोर का स्क्वायर मैंने क्यों लिखा, देखें four multiply by four is equal to sixteen ही होता है। अब हमने ये दोनों सिक्सटीन है, सिर्फ क्या है शक्ल चेंज है, हमने इसको इस फॉर्म में क्यों लिखा ताकि हमारा जो सवाल है वो सॉल्व हो सके। अब यहाँ पर देखिए मैं लिखूँगा t is equal to, ये जो टू है वो इस के साथ कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास क्या बचेगा फोर। तो हमारे पास फाइनली t की वैल्यू आ गई, हमारे पास t का आंसर क्या है फोर है। तो इस तरह आपका ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। एक चीज़ मैं बताना भूल गया, जहाँ पर भी हम स्क्वायर रूट लेते हैं उसके साथ हम क्या लिखेंगे, प्लस माइनस लिखते जाएंगे, ठीक है। तो आप भी साथ में इसके प्लस माइनस लिखते जाएं तो हमारा आंसर क्या आएगा, प्लस माइनस फोर आएगा। आपकी किताब में भी यही आंसर है।